नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Nkj creations पर आपका स्वागत है। दादी नानी की बताई हुई बहुत ही कमाल के नुस्खे। नंबर एक, दूध में सौंफ डालकर पीने से कमर दर्द में राहत मिलती है। नंबर दो, चाय के अधिक सेवन से शरीर में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ जाती है। नंबर तीन, जिन लोगों को कब्ज की समस्या रहती है उन्हें दूध और केला एक साथ सेवन करने से पेट खराब हो सकता है। नंबर चार, सुबह खाली पेट तला हुआ या चटपटा खाने से बचना चाहिए, इससे शरीर में कई बीमारियां लग सकती हैं। नंबर पाँच, रोटी को बत्तीस बार चबाकर खाएं। सुबह साठ फीसदी खाएं, दोपहर में तीस प्रतिशत और रात का खाना दस प्रतिशत खाएं। नंबर छः, चाय के ऊपर से पानी नहीं पीना चाहिए, इससे शरीर को बहुत नुकसान पहुंचता है। नंबर सात, जिनके सिर पर बाल कम हो वह रात को सोने से पहले चने की दाल का पानी सर पर लगाएं, इससे धीरे धीरे बाल उगना शुरू हो जाएगा। नंबर आठ, अगर आपका पेट ज़्यादा बढ़ रहा है तो लहसुन के रस से पेट पर मालिश करें, इससे बढ़ता हुआ पेट कम हो जाता है। नंबर नौ, खाना खाने के तुरंत बाद नहाना शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। नंबर दस, यदि आप रोजाना नारियल तेल से चेहरे की मालिश करती हैं तो इससे आपके दाग धब्बे और पिंपल्स जैसी समस्या दूर हो जाएगी। नंबर ग्यारह, रात में सोने से पहले चेहरे पर एलोवेरा जेल लगाती हैं तो इससे चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं और चेहरे पर ग्लो आता है। नंबर बारह, अगर धूप में दिन भर निकलने की वजह से चेहरे का रंग सांवला पड़ गया है तो अंगूर का रस चेहरे पर लगाएं, इससे चेहरे का रंग पहले जैसा हो जाएगा। नंबर तेरह, रात को सोते समय पैरों की तलवे पर सरसों के तेल की मालिश करने से नींद अच्छी आती है और साथ ही दिन भर की थकावट दूर हो जाती है। नंबर चौदह, दही का ऊपर वाला पानी लीवर को साफ करता है, इसलिए दिन में एक गिलास दही या दही का पानी जरूर पीना चाहिए। नंबर पंद्रह, रोजाना दूध में सात से आठ मुनक्का उबाल कर पीने से शरीर में कभी भी पोषण की कमी नहीं होगी, साथ ही शरीर गंभीर बीमारियों से भी बचा रहता है। नंबर सोलह, नींबू का पानी कंघी पर लगाकर बालों में फेरने से बाल सुंदर हो जाते हैं। नंबर सत्रह, खाना खाने के बाद एक बड़ी इलायची खाने से खाना जल्दी हजम हो जाता है। नंबर अठारह, सर को धोने के बाद बालों को तौलियों से ज़्यादा देर तक ना लपेटें, इससे बालों की चमक कम हो जाती है। नंबर उन्नीस, जो आलू ज़्यादा खाते हैं उनका वजन जल्दी बढ़ जाता है। नंबर बीस, पेट की गैस को ठीक करने के लिए सूखा पुदीना खाएं, इससे पेट की गैस दूर हो जाती है। नंबर इक्कीस, अखबार में लिपटी हुई कोई भी चीज़ें खाने से बचें, क्योंकि अखबार में लिपटी हुई स्याही का संबंध कैंसर से होता है, जो आपके पेट में जाकर शरीर को हानि पहुंचा सकता है। नंबर बाईस, गर्म पानी से बाल धोने से बालों की जड़ें कमज़ोर हो जाती हैं, इसलिए कभी भी सर को गर्म पानी से ना धोएं। नंबर तेईस, उल्टी की समस्या होने पर हरा धनिया पीसकर उसका रस पीने से उल्टी आना बंद हो जाती है। नंबर चौबीस, बिना चीनी का नींबू पानी पीने से सांस की बदबू नहीं होती है। नंबर पच्चीस, सुबह खाली पेट आम का जूस पीने से घुटनों के दर्द में आराम मिलता है। नंबर छब्बीस, यदि आपके दांतों पर पीलापन है तो पान के पत्ते चबाने से दांतों का पीलापन दूर हो जाता है। नंबर सत्ताईस, ग्रीन टी का सेवन करने से कब्ज, पेट की गैस और मोटापे जैसी समस्याओं से निजात मिलती है। नंबर अट्ठाईस, जोड़ों का दर्द ठीक करने के लिए अदरक का रस लगा लेना चाहिए। नंबर उनतीस, मछली के साथ या मछली खाने के बाद कभी भी दूध से बनी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे आपको चर्म रोग हो सकता है। नंबर तीस, आप रात के समय खाना ज़्यादा खाते हैं तो इससे बुढ़ापा जल्दी आता है। नंबर इकतीस, गाजर खाने से ताज़ा खून बनता है और खून गाढ़ा होने की समस्या भी नहीं होती है। नंबर बत्तीस, जिन लोगों को अंधेरे से डर लगता है उनके गुर्दे कमज़ोर होते हैं। नंबर तैंतीस, यदि हाथों में पीलापन दिखाई देता है तो शरीर में आयरन की कमी हो सकती है, ऐसे में आपको केले का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए। नंबर चौंतीस, हरे सेब के सेवन से ब्लड कैंसर का खतरा नहीं होता है। नंबर पैंतीस, अदरक वाले पानी से चेहरा धोने पर चेहरा जवान नजर आता है। नंबर छत्तीस, सुबह के समय दही खाने से शरीर में ताज़ा खून बनता है। नंबर सैंतीस, चंदन पाउडर चेहरे पर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं और चंदन पाउडर में गुलाब जल और कच्चा दूध मिलाकर एक फेस पैक बना लें और इसे चेहरे पर लगाएं और सूखने के बाद हल्के हाथों से मसाज करके चेहरा ठंडे पानी से धो लें, इससे आपको तुरंत ही निखार मिल जाएगा। नंबर अड़तीस, कॉफ़ी पाउडर में दो चम्मच एलोवेरा जेल मिलाकर चेहरे पर मसाज करने से चेहरे का कालापन दूर हो जाता है। नंबर उनतालीस, बादाम का तेल नाभि में डालने से पेट कम होता है और दिमाग तेज होता है। नंबर चालीस, अगर आपकी हड्डियों में दर्द रहता है तो हल्के गुनगुने पानी से नहाएं। नंबर इकतालीस, नारियल पानी का सेवन करने से इंसान के अंदर की कमजोरी और सुस्ती दूर हो जाती है। नंबर बयालीस, रोजाना चुटकी भर काला नमक खाना स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। नंबर तिरालीस, जिन बच्चों को कम उम्र में ही चश्मा लग गया है उन्हें मिश्री, सौंफ और इलायची को दूध में उबालकर बच्चों को पिलाना चाहिए। इससे आंखें स्वस्थ रहेंगी और शरीर को भी ताकत मिलेगी। नंबर चौवालीस, पानी कम पीने से दिमाग की नसों में खून के थक्के जमने लगते हैं और दिमाग पर प्रेशर पड़ता है, जिससे बेहोशी भी हो सकती है। इसलिए कम से कम आठ से दस गिलास पानी जरूर पीना चाहिए। नंबर पैंतालीस, जो व्यक्ति हमेशा कम तले भुने खाने का सेवन करते हैं वह मोटापे और एसिडिटी जैसी समस्याओं से बचे रहते हैं। नंबर छियालीस, नमक में शहद मिलाकर दांतों की सफाई करने से दांत साफ और चमकदार हो जाते हैं। नंबर सैंतालीस, भूख न लगने पर एक गिलास गर्म पानी में काली मिर्च, नमक, नींबू का रस मिलाकर पीने से भूख खुलकर लगने लगती है। नंबर अड़तालीस, हफ्ते में एक बार चेहरे पर स्क्रब जरूर करें क्योंकि इससे स्किन की डेड स्किन निकल जाती है। नंबर उनचास, जिन बच्चों की ग्रोथ नहीं हो रही है या दुबलेपन की समस्या है तो उनकी डाइट में पनीर जरूर शामिल करें क्योंकि पनीर में प्रोटीन काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। नंबर पचास, हमेशा बाईं तरफ करवट लेकर सोने की आदत डालें, इससे आपको दिल की बीमारी नहीं होती है। नंबर इक्यावन, ज़्यादा सोचने वाले और टेंशन लेने वाले इंसान के चेहरे पर जल्दी झुर्रियाँ आने लगती हैं। नंबर बावन, जिन लोगों का वजन नहीं बढ़ रहा है वह काजू का सेवन करें। दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलें। धन्यवाद दोस्तों।